बिहार में शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने की कवायद को लेकर शिक्षा विभाग के ACS यानी कि अपर मुख्य सचिव kk pathak लगातार बिहार के स्कूलों का औचक निरीक्षण कर रहे हैं। इसी कड़ी में गुरुवार की रात kk pathak जहानाबाद पहुंच गए और वहां पर उन्होंने औचक निरीक्षण किया। इस दौरान बता दें कि ACS kk pathak का डंडा एक और सरकारी कर्मचारी पर पड़ गया है। जी हां, नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news और मैं हूं यति आपके साथ। दरअसल कल बीती रात ACS kk pathak Jehanabad पहुंच गए, जहां हुलासगंज प्रखंड के डोंगड़ा स्थित जिला शिक्षा एवं परीक्षण संस्थान यानी कि डाइट का औचक निरीक्षण उन्होंने किया। kk pathak के आने की सूचना मिलते ही शिक्षा विभाग के अधिकारियों और शिक्षकों के बीच हड़कंप मच गया। निरीक्षण के क्रम में ACS kk pathak ने परीक्षण प्राप्त कर रहे शिक्षकों से खुलकर बातचीत भी की। आप तस्वीरों में देखिए किस प्रकार से ACS kk pathak वहां मौजूद परीक्षण प्राप्त कर रहे शिक्षकों से बातचीत करते हुए देखे जा रहे हैं। इस दौरान परीक्षण प्राप्त कर रहे टोला सेवकों से उन्होंने वार्तालाप भी किया और कहा कि आप लोग गांव के बच्चों को स्कूल में बुलाकर पढ़ाया करें। आप लोगों को परीक्षण इसीलिए दिया जा रहा है ताकि आप अच्छे तरीके से बच्चों को शिक्षा और दीक्षा देने का काम करें। साथ ही ACS kk pathak ने यह भी कहा कि हर 6 महीने पर आप सभी लोगों को परीक्षण दिया जाएगा। जी हां, kk pathak ने साफ तौर पर यह बात कह दी है कि अब हर 6 महीने में परीक्षण जो है वो दिया जाएगा शिक्षकों को। इस मौके पर एक शिक्षिका ने kk pathak के समस्त अभिभावकों को और जागरूक करने के लिए गीत भी गाया और kk pathak ने उनके गीत को काफी एंजॉय भी किया। इस दौरान बता दें कि kk pathak ने जो डाइट कॉलेज है उसमें जो भी चीजों की जरूरत है उसे जल्द से जल्द पूरा करने का निर्देश भी दिया। उन्होंने कहा कि शिक्षा में लगातार सुधार हो रहा है, शिक्षकों और टोला सेवकों का कर्तव्य है कि हर हाल में विद्यालय में बच्चों को पहुंचाना है। बच्चे पढ़ेंगे तो बेहतर समाज का निर्माण होगा। जी हाँ, kk pathak हमेशा से ही पढ़ाई को लेकर जागरूक रहे हैं। वो लगातार एक्शन मोड में दिखते हैं। कई लोग उनके समर्थक भी हैं और कई उनके खिलाफ भी हैं उनके इसी व्यवहार को लेकर। इस मौके पर टोला सेवकों द्वारा कुछ मांग भी kk pathak के समक्ष रखी गई है, जिस पर उन्होंने विचार करने की बात भी कही है। वहीं ग्रामीणों ने मेस इंचार्ज द्वारा डाइट कॉलेज के बगल में गंदगी फैलाने का आरोप लगाया और उसी बात को सुनकर ग्रामीण का जो उन्होंने आरोप लगाया ग्रामीणों ने कि डाइट कॉलेज के बगल में गंदगी फैलाया जाता है, उसे लेकर ACS KK Pathak mess incharge पर भड़के भी। जी हां, बता दें कि जैसे ही ग्रामीणों ने ACS kk pathak के सामने अपनी तकलीफें रखी, उन्होंने बताया कि जो बिल्डिंग है उसके बगल में गंदगी फैलाई जाती है, तो kk pathak ने जो वहां के इंचार्ज हैं उन पर फटकार लगाई है और तत्काल रूप से 50,000 का जुर्माना जो है वो भी लगा दिया। साथ ही निर्देश भी दिया है कि जल्द से जल्द यहां पर सफाई करवाई जाए और आगे से ऐसी कोई भी लापरवाही जो है वो नहीं बरतनी चाहिए। बताते चले कि जैसे ही शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के आने की खबर ग्रामीणों को लगी तो बड़ी संख्या में ग्रामीण भी बीती रात वहां पर उनकी एक झलक पाने के लिए मौजूद थे। साथ ही अपनी तकलीफें जो उन्हें होती हैं वो भी kk pathak के समक्ष रखने पहुंचे थे। इस दौरान जिला शिक्षा पदाधिकारियों को निर्देश दिया है kk pathak ने, जिसकी जांच जो है वो उचित निर्णय में लिया जाएगा। इस मौके पर डीएम अलंकृत पांडे और जिला शिक्षा पदाधिकारी रश्मि रेखा और शिक्षा विभाग के कई पदाधिकारी भी मौजूद थे। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस प्रकार से ACS KK Pathak जो हैं वो लगातार एक्शन मोड में दिखाई दे रहे हैं। बीती रात वो जहानाबाद पहुंच गए और वहां पर जाकर उन्होंने औचक निरीक्षण भी किया है। बिहार में जिस तरीके से kk pathak action mode में है, शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने में लगे हुए हैं, वहीं उनको जो केंद्र के प्रतिनियुक्ति पर भी भेज दिया गया है, लेकिन इसके बावजूद भी kk pathak ने जो ठान रखा है कि बिहार की शिक्षा व्यवस्था को वो दुरुस्त जरूर से करेंगे, उसी की एक कवायद में kk pathak जो है वो बीती रात जहानाबाद पहुंच गए थे। अभी के लिए इस खबर में इतना ही। darsh news पर खबरों का सिलसिला जारी है, आप देखते रहे darsh news. धन्यवाद।